Guys welcome back to my new video. Guys आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि दोस्तों हम Flipkart से जो भी शॉपिंग करते हैं उसका दोस्तों एक हिस्ट्री बन जाता है। जैसे कि देखो यहाँ पे हम आते हैं माई ऑर्डर्स पे, तो आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे हमारा जितना भी ऑर्डर हमने प्रोडक्ट को किया है वो सभी प्रोडक्ट हमें यहाँ पे शो हो जाएगा। तो दोस्तों हम इस हिस्ट्री को कैसे डिलीट कर सकते हैं, किस तरीके से यहाँ पे रिमूव करेंगे, इसके बारे में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे एक प्रोडक्ट है और इसे अगर मैं हिस्ट्री से हटाना चाहता हूँ, जैसे कि बहुत से लोग इसलिए इस रीज़न से करना चाहते हैं कि उनका कोई मोबाइल ले लेता है और, और शॉपिंग वाले एप्लीकेशन चेक करते हैं तो उनका my order वाले सेक्शन पे दोस्तों पूरा प्रोडक्ट दिख जाता है कि आपने क्या कब मंगाया था। सो, इसे आप कैसे रिमूव करोगे यही मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। सो, आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखो, वीडियो अच्छी लगेगी तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। दोस्तों मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ, सबसे पहले हम यहाँ पे आएंगे my order वाले ऑप्शन पे। My order वाले ऑप्शन पे हम जैसे ही आते हैं तो यहाँ पे देखो दोस्तों ये जो एक प्रोडक्ट है, ठीक है, ये दोस्तों डिलीवर्ड हुआ है, आप देख लो। यहाँ पे दोस्तों हमारा ऑर्डर था, आप देख लो 27 मार्च का, और ये हमें दोस्तों 4 अप्रैल को डिलीवर हो चुका है। यहाँ पे दोस्तों कोई और एक नीड हेल्प का ऑप्शन है, इसके अलावा कोई भी यहाँ पे डिलीट का ऑप्शन आपको नहीं देखने को मिल रहा है, जैसे कि आप देख सकते हो। बट आप टेंशन ना लो, आज की इस वीडियो में हम आपको कन्फ्यूज़न दूर करके दिखाएंगे और पूरा आपके मन में डाउट क्लियर हो जाएगा कि हम इसे दोस्तों डिलीट कर सकते हैं या फिर नहीं। सबसे पहले दोस्तों नीड हेल्प के ऑप्शन पे हम क्लिक कर लेते हैं। इस ऑप्शन पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दोस्तों आपको चैट का ऑप्शन मिलता है। दोस्तों हमें यहाँ पे सीधे टाइप करना है order my order history delete, ठीक है, my order history delete, इतना मैंने यहाँ पे सेंड कर दिया है। तो यहाँ पे दोस्तों एक मैसेज आया है, I am sorry Vikas, currently we can not order delete order history. मतलब दोस्तों अभी जो है ऑर्डर हिस्ट्री हमारा डिलीट करने नहीं डिलीट कर सकते, मतलब ये डिलीट करने का कोई भी फीचर अभी हमें नहीं मिलता है। दोस्तों हम यहाँ से बैक आके दिखा देता हूँ। मैं यहाँ पे जैसे फिर से यहाँ पे my order वाले ऑप्शन पे आते हैं और मैं आपको बताना चाहता हूँ, बहुत से लोग आपको इसी तरीके से उलझा के बेवकूफ़ बनाते हैं, ठीक है। बट दोस्तों आ, आपने सीधा यहाँ पे सुन लिया, सामने वहाँ से सीधे रिप्लाई आया कि हम इसको डिलीट नहीं कर सकते। यहाँ पे दोस्तों एक फ़िल्टर का ऑप्शन है, हम इस फ़िल्टर वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। जैसे ही इस पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों ये देखो ऑर्डर टाइम का एक ऑप्शन है और ऑर्डर स्टेटस का एक ऑप्शन है, ठीक है। तो इसमें भी बहुत से लोग बोलते हैं कि 2020 ऐसे मतलब पुराना कर दो, तो ये हट जाएगा। जैसे हम करते हैं यहाँ पे देखो, तो ये दोस्तों थोड़ी देर के लिए हट जाएगा। यहाँ पे देखो हट चुका है, अभी कुछ नहीं दिखाई दे रहा है। बट वही हम बैक आएंगे, फिर से my order वाले ऑप्शन पे आ जाएंगे, तो दोस्तों फिर से ये जो प्रोडक्ट है फिर से आ जाएंगे। मतलब आप इसे अभी दोस्तों डिलीट नहीं कर सकते। अब आगे अगर हो सके कहीं Flipkart ने फीचर को अपडेट किया, ठीक है, तो हम आ, दोस्तों कर पाएंगे। बट अभी दोस्तों कोई ऑप्शन नहीं है ऑर्डर हिस्ट्री को डिलीट करने का। आपको वीडियो कैसी लगी आप हमें नीचे comment बॉक्स में comment करके ज़रूर बताना। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करना। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।